सबसे पहले आपको अपनी निश डिसाइड करनी है। लाखों निश है जिसमें आपका इंटरेस्ट है, जिसमें आपकी नॉलेज है, सिर्फ उसी को सिलेक्ट करें। उसके बाद ChatGPT ओपन करें। आपके पास 3.5 है वो भी कर सकते हैं, ChatGPT 4 है मतलब ChatGPT प्लस है तो उसका भी यूज़ करें। ये कहाँ से आपको चीप प्राइस में मिलेगा अभी मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। अब जैसे जैसे मैं prompt टाइप कर रहा हूँ आपको भी सेम वैसे ही करना है। मैंने अपनी निश यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिलेक्ट करी है। आप कोई भी निश सिलेक्ट करके इस बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको ये सारी डिटेल्स निकाल के दे देगा। पर आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा कि इसके अंदर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हैं। आपको प्लेगरिज्म और एआई डिटेक्शन दोनों के इश्यू आते हैं और यही मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे इसने मुझे article लिख के दे दिया 500 वर्ड्स का। सबसे पहले तो हम वर्ड्स चेक करते हैं क्या सच्ची में 500 है, 526 वर्ड्स का article है। और इसमें ये भी चेक करेंगे कि ये एआई डिटेक्ट करता है कि नहीं। यहाँ पे मैंने article पेस्ट करा, डिटेक्ट टेक्स्ट के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। कुछ ही सेकंड्स में इसने हमें रिजल्ट निकाल के दे दिया। अब इसके अंदर हम मॉडिफिकेशन करते रहेंगे। वापस आपको ChatGPT में जाना है। अब यहाँ पे आपको एक और prompt टाइप करना है। यहाँ से मैंने इस prompt में लिखा कि जो ये ऊपर आपने article मुझे निकाल के दिया है उसे प्लेगराइज्ड फ्री कर दो। और उसके बाद मैंने फिर से इस बटन पे क्लिक करा। कुछ ही सेकंड के क्लिक्स के बाद आप देखेंगे ये मुझे article फिर से रीराइट करके दे रहा है। इसको भी हम चेक करेंगे क्या इसमें कुछ चेंजेस आए कि नहीं। वैसे तो मैंने इसको बोला था कि मुझे ये सिर्फ प्लेगराइज्ड FREE article दे। यहाँ से मैंने इसको कॉपी करा, वापस यहाँ पे आके मैं पेस्ट करूँगा और उसके बाद फिर से मैंने टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दिया। पहले फिफ्टीज़ में आ रहा था, अब आप देखेंगे 41% तक ये पहुंच चुका है। सिर्फ यही नहीं, आगे हम इसमें और भी चेंजेस करेंगे। अभी तो मैंने 500 वर्ड्स लिखा है, पर आप देखना वर्ड्स इसमें इंक्रीज होते रहेंगे। अब मैं ChatGPT को एक नया prompt दे रहा हूँ, उस पर मैं इसको सब हेडिंग बता रहा हूँ कि ये वाली सब हेडिंग ऐड होनी चाहिए। आपको पता होगा कि आप किस topic के ऊपर article लिख रहे हैं और आपको ये भी पता होगा कि उसमें कौन-कौन सी सब हेडिंग्स है। अब आपको वो सब हेडिंग्स ऐड करनी है। शुरू में ऐड बिल्कुल ना करें। पहले मैंने इसे 500 वर्ड्स बोला था, अब मेरे 200-300 वर्ड्स और बढ़ जाएंगे। यहाँ पर आप देखोगे इसने मुझे सब हेडिंग्स के साथ भी article निकाल के दे दिया। यहाँ से मैं इसे कॉपी करूँगा, फिर से मैं चेक करूँगा कितने वर्ड्स का इसने मुझे article निकाल के दे दिया। आप देखेंगे 646, लगभग 100-150 वर्ड्स मेरे और बढ़ चुके हैं। अब वापस हमने ChatGPT में आना है और इसको हम एक कमांड और देंगे कि जो ये article लिखा है अब इसको ह्यूमन रिटर्न में करे, ऐसा लगे कि किसी इंसान ने लिखा है, किसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने नहीं करा। बीच-बीच में फ्रेंड्स ये मैसेज आएंगे, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। 2-3 बार क्लिक करेंगे तो ये काम करने लग जाएगा। जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ सिर्फ आप उन प्रॉम्प्ट्स का यूज़ करें। एग्जैक्ट आप इस तरह से कीवर्ड या फिर जो निश मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ उसको कॉपी ना करें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम होगी। आप अपने इंटरेस्ट के बेसिस में ही काम करें।
आप देखेंगे इसने मुझे ये article यहाँ से निकाल के दे दिया। अब इसको एक बार हम चेक करते हैं। यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा, वापस मैं इसमें आऊँगा और इस टूल पे पेस्ट करने के बाद फिर से मैं टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। अभी भी ये 41% है। अब हम यूज़ करेंगे ग्रामरली का। ग्रामरली में जाएंगे, सारा article मैंने ग्रामरली में पेस्ट कर दिया। अब जैसे जैसे ये सजेशन दे रहा है यहाँ पे एग्जैक्ट मैं वैसे ही करूँगा। ग्रामरली का मेरे पास प्रो अकाउंट है, ChatGPT का मेरे पास ChatGPT प्लस है। ये सारे आपको कहाँ से और कैसे मिलेंगे बस कुछ ही सेकंड्स में मैं आपको बताने वाला हूँ। इस चीज़ को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ग्रेट जॉब लिखा गया, इसका मतलब मेरे ग्रामर की जितनी भी प्रॉब्लम थी वो यहाँ पे सॉल्व हो गई। अब यहाँ से मैं फिर से सारे article को कॉपी करूँगा। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी फ्रेंड्स, उसके बाद आपके पास एक unique article आ जाएगा जिसे आप गूगल में रैंक भी कर सकते हैं। 41% से 34% पहुंच गया है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको ग्रामरली, ChatGPT ये सब कहाँ से मिलेगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे 599 रुपीज़ पर मंथ में आपको 25 टूल्स मिलेंगे प्लस टेस्टिंग टूल्स मिलेंगे। और अगर आप ये आरएफ को यूज़ करना चाहते हैं तो वन ट्रिपल नाइन पर मंथ में आपको 26 टूल मिलेंगे प्लस टेस्टिंग टूल मिलेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे पॉज कर सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स आप इस वेबसाइट में खुद फ्री में साइन अप करके भी देख सकते हैं। नीचे आपको टेस्टिंग टूल मिलेंगे जिसमें ChatGPT four, Envato Elements, keyword tools, keyword everywhere बहुत कुछ मिलने वाला है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बारी आती है कि जो अभी तक 34% आ रहा है उसको हम कैसे रिमूव करें। आप देखेंगे यहाँ पे नीचे मेंशन कर रहे हैं कि इस टेक्स्ट के अंदर आपको प्रॉब्लम आ रही है, मतलब ये एआई डिटेक्ट कर रहा है, इस टेक्स्ट को आपने चेंज करना है। अब आपके पास दो रास्ते हैं, या तो आप इसे पढ़ के खुद चेंज करें, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो गूगल ट्रांसलेट का यूज़ करें। मैंने यहाँ इंग्लिश को सिलेक्ट करा और यहाँ पे Hindi को सिलेक्ट करा। अब यहाँ से फ्रेंड्स आप खुद अपने अकॉर्डिंगली वर्ड्स चेंज कर सकते हैं। वीडियो पॉज करके यहाँ पे मैंने कुछ चेंजेस करे हैं। चेंजेस करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से मैं इसे कॉपी करूँगा और यहाँ पे जाके मैंने इसे पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद ग्रामरली में मुझे फिर से ये सारी चीज़ें बताएगा और मैं ग्रामर को ठीक करूंगा। अगर आप खुद से article लिख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फ्रेंड्स आपको 5-10 मिनट देने पड़ेंगे एक अच्छा खासा article लिखने के लिए, जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ ठीक उसी तरीके से। अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस परचेज करना है लाइफ टाइम एक्सेस के साथ वन टी बी क्लाउड स्टोरेज मिलेगी, आपको फ्यूचर अपडेट्स मिलेगी, तो 489 में आप ले सकते हैं। यहाँ से आप कैनवा प्रो का अकाउंट भी ले सकते हैं सिर्फ 498 रुपीज़ में, ये भी लाइफ टाइम मिलेगा। और वायरल वीडियोस जो आजकल चल रहे हैं, मोटिवेशनल वीडियोस, यहाँ पे फ्रेंड्स 189 रुपीज़ में 850 से ज़्यादा आपको रील्स मिलेगी रीसेल राइट के साथ। आप इसे बेच भी सकते हैं। व्हाट्सएप बॉट सॉफ्टवेयर प्लस अगर आप टू डी एनिमेशन कोर्स सीखना चाहते हैं तो आपको वो भी मिलेगा।
इन सबके वीडियोस फ्रेंड्स आपको इन्हीं के साथ मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर आप इसका डेमो देखना चाहते हैं तो इसमें क्लिक कर सकते हैं। एम एस ऑफिस का भी डेमो देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा। ठीक ऐसी कैनवा और वायरल वीडियोस, इन सब की डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो बहुत ही चीप प्राइस में लाइफ टाइम एक्सेस के साथ कर सकते हैं। अब ग्रामरली ने सारा article हमारा ठीक कर दिया है। एक बार मैं इसे यहाँ से कॉपी करूँगा, वापस इस वेबसाइट में जाऊँगा और यहाँ पे पेस्ट करूँगा और फिर से हम चेक करेंगे अभी हमारा कितना परसेंट शो कर रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे सिर्फ 24% रह गया है। ठीक इसी तरीके से फ्रेंड्स जो लाइंस ये बता रहा है इसमें प्रॉब्लम है, इसको आप कॉपी करें, गूगल ट्रांसलेट में जाए, अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके उसे चेंज कर दे और उसके बाद आपका रिजल्ट एक टाइम में ज़ीरो आ जाएगा। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, नहीं तो आप खुद article लिखें, नहीं तो आप ChatGPT का यूज़ करके एक unique article लिख सकते हैं।